रेल्वे बोर्ड पैसेंजर सर्विसेस कमिटी के चेर्मेन रमेश चंद्रे रतन ने राची रेल्वे स्टेशन पर ने रिक्षण के दोरान गंदिगी पायजाने पर फूड प्लाजा पर 25,000 रुपे का जुर्माना लगाया साथी सम्वेदक पर भी 50,000 रुपे का जुर्माना लगाया है बता दे कि तीन सदस्य रेल्वे बोर्ड पैसेंजर सर्विसेस कमिटी सोमवार को राची पहुँची यहां रेल्वे का अधिकारियों ने उनका स्वागत किया चेर्मेन रमेश चंद्रे रतन ने स्टेशन पर इस्टेशन पर इस्ट वभिन फूड स्टॉल प्लाटफॉर्म पर इसर रेल थाना प्रवेश द्वार कर निरिक्षण किया इस दरान उन्होंने फूड प्लाजा पर गंद की पाई जो देख वो भड़ा कुठे और पच्चेस हजार का जुर्माना लगा दिया प्लेटफॉर्म पर इसर के फर्ष पर टूटे फूटे होने नो बिल नो पेमेंट खादिपदार्थू की गुणवत था यात्रों की सुरक्षा इवं संतुस्टी का जायसा लेते वे उन्होंने कई दिशा निर्देश दिये उन्होंने कहा कि दिये गए दिशा निर्देशों को एक हफते के अंदर पूरा किया जाए किचन का जायजा लेते वे उन्होंने वाटर प्यूरिफायर नहीं होने पर नाराज की चताई राजी रेलवे स्टेशन का रेरेक्षण रमेश चंदर रतर ने किया और इसके बाद ये तमाम दिशा निर्देश जारी किये गए गंदगी जो है तो पहले हम नीमाइज पास किया फिर दिसकिया लेकिन उसका ट्वारिट बात फूट प्लाज़ा का देख करके टोटल जो मिला करते इसको 25,000 पर पैनल्टी किया है और इस साथ के साथ किया है वो पोचित तरीके से रहे खाली कमेटी देखने आई इसलिए नहीं अगर कोई भी पत्तकार बंदू या कोई भी कारकरता हमको रिपोर्ट करेगा तो इसके अंगेस्ट कोई कैक्सन और ज़्यादा कमने दस लेंगे